कि दोस्तों में आ गया उमर आटो सेंटर के तरफ से आज लेका आया हूँ डिसक का वार हांडेड़ 35 का जो मॉडल उस मॉडल के बड़े मेरे इस बाइक को प्रोब्लेम हो रहा है कॉमपेशार ने आ रहा है इस्टाट ने हो रहा है मैंने देखाता हूँ अभी इसका कॉमपे कास्टमार बोल रहा है मेरे पास अभी पाइसा नहीं है थोड़ देन के लिए मेरे वह भगो ड्रायव करना है इसलिए मैं आभी देखाता हूं मैं कैसे काम सहल्ब तका हूं मेरे साथ जुडा रहे हैं और देखिये मैं क्या करने बला हूं मैं अभी इस बाई का सीट ट्यांकी निकलने वाला हूँ उसके बाद क्या कारने वाला हूँ वो भी देखने के लिए जुड़ा रहे मेरे साथ अभी थाइप पने उपको मैंने ट्यांकी को निकल दिया उसके बाद अभी वाई का जो रॉकर रहता है उसको क्याप को निकलना है उसके बाद रॉकर को मेरे थोड़ा लूज करने वाला हूँ देखिए किस तरह से लूज करता हूँ मैं अभी दो रॉकर का क्याप निकलने वाला हूँ दोनों पेपको निकल दिया आभी पुरा टाइमिंग मेरे को दिखना है उसके बाद फिरोकार को लुज करना है आभी टाइमिंग दिखने बला हूँ मैंने टाइमिंग कर लिया देखें रोकार लुज होना चाहिए थोड़ा भी नहीं हिल रहा है और पीछे बला भी नहीं हिल रहा है पीछे बला थोड़ा हिल रहा है और यह बला नहीं हिल रहा हूँ मैं आभी इसको थोड़ा लुज करने बला हूँ कि लोज कर दिया देखें थोड़ा हिल रहा है मेरा रोकार लुज करने का कम हुआ अभे पेशार आ रहे कि नहीं आ रहे है वो देखना है कि इसको टाइट करने वहला हम पहले उसके बाद देखिए कि पेशार आ रहा है कि नहीं आ रहा है कि अभी देखिए पहले बाद कम पेशार नहीं था उस्टें पैर उपर उठाने से कीक नीचे जा रहा है था अभी देखिए पेशार आ रहे था आ रहा है कि पेशार आ रहा है उसको मतलब बैक इस्टाट होगा मैं इस्टाट करके देखाता हूं इस्टाट आया है दोस्ता आप लोग का वाइक का वाइक का इस तरह से प्रॉब्लम आता है तो वह कॉंपेशार का प्रॉब्लम और दूसरा मेकानिक क्या गारता है प्लाग निगाल के थोड़ा पुराना वाला इंजिनोर्ड ललता है उसके बाद कुछ दिन के लिए गड़ी चलता है मैंने किया अभी ये बाइक चलेगा प्रॉब्लम आएगा नहीं मेरा ए वीडियो बनाया मैंने ए वीडियो बनाया मेरा ए वीडियो आप लोग को आथ लागे तो मेरा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों को साथ शेयर कीजिए कॉमेंट कीजिए बेल बाटन को जरूर दावे मेरा नहीं वीडियो बने के लिए आप इसको फिटिंग करना है आप इस बैक रेडी है रेडी है ओके बाई